Dear students, welcome once again to my channel. तो प्यारे बच्चों, यहाँ इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास सिक्स साइंस का second chapter components of food. और यहाँ इस वीडियो में हम इस चैप्टर का हाफ पार्ट यहाँ पर पढ़ेंगे, इसको इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे इस वीडियो में। इससे पहले हम इसी चैप्टर का आधा भाग पढ़ चुके हैं। यदि आपने मेरा लास्ट वीडियो नहीं देखा है तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और वहां जा कर के आप मेरे इस तरह के वीडियो देख सकते हैं, इसका आधा भाग देख सकते हैं। चैप्टर वन भी मैंने पढ़ा दिया है, वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, आइए let's start. 2.2 What do various nutrients do for our body. यानी वेरियस न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं, कहने का मतलब विभिन्न प्रकार के जो न्यूट्रिएंट्स हैं, यानी जो पोषक तत्व हैं, वो हमारे शरीर के लिए क्या करते हैं या हमारे शरीर में उनका क्या जो है प्रयोजन है, तो ये हम यहाँ पर देखेंगे। इसमें जैसे चलते हैं, आइए शुरू करते हैं। Carbohydrates mainly provide energy to our body. तो पहली चीज़ कार्बोहाइड्रेट जो हमने ऊपर पढ़ा था, तो कार्बोहाइड्रेट भी एक न्यूट्रिएंट है और ये mainly provide energy to our body. यानी कार्बोहाइड्रेट जो होता है वो हमारे मुख्य रूप से हमारे शरीर को जो है एनर्जी प्रोवाइड कराता है, यानी ऊर्जा प्रदान करता है। Fats also give us energy. लेकिन इसके अलावा जो एक और जो न्यूट्रिएंट है जो हमने पढ़ा है फैट्स, तो ये फैट्स भी हमारे शरीर को एनर्जी प्रोवाइड कराते हैं। इनफैक्ट वास्तव में fats give much more energy as compared to the same amount of carbohydrates. यदि सेम अमाउंट ऑफ कार्बोहाइड्रेट की बात की जाए, यानी सेम अमाउंट में हम फैट और कार्बोहाइड्रेट की बात करें, तो कार्बोहाइड्रेट की बजाय फैट्स जो है तुलनात्मक रूप से हमारे शरीर को ज़्यादा एनर्जी प्रदान करते हैं। Foods containing foods containing proteins are often called body building foods. इसके अलावा भोजन में जो प्रोटीन्स होते हैं, कहने का मतलब एक और ये न्यूट्रिएंट है प्रोटीन। अब ये जो प्रोटीन्स होते हैं इनको हम प्राय बॉडी बिल्डिंग फूड्स कहते हैं, यानी ये हमारे शरीर में नई कोशिकाओं का निर्माण करते हैं, बॉडी बिल्डिंग में काम में आते हैं, यानी शरीर के निर्माण में ये बहुत ही यूज़फुल हैं प्रोटीन्स। फिगर 2.5 में दिखाया गया, 2.5 में आप इसको देख सकते हैं। आ, देख लेते हैं, आइए 2.5, ये 2.6 है और ये 2.5 आप देख रहे हैं यहाँ पर 2.5 some sources of proteins, A plant sources and B animal sources. यानी प्रोटीन दोनों ही सोर्सों से उपलब्ध है हमारे लिए, यानी प्लांट से भी हम प्रोटीन ले सकते हैं और जो है एनिमल से भी हम प्रोटीन प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ हम देख रहे हैं ये कुछ सोर्स आपको दिखाए जा रहे हैं, मतलब प्लांट्स वाले। तो यहाँ आपको दिखाई दे रहे हैं ये बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे बीन्स है, सोयाबीन है, पीज है और ये, ये ग्राम है और ये भी पल्स है। तो ये जो है, ये जो पल्सेज हैं, अधिकतर जो पल्सेज होती है आ, या बीन्स होते हैं, उन सभी में प्रोटीन्स होते हैं प्लांट्स के अंदर। और एनिमल से जो हमको प्रोटीन मिलते हैं उनकी भी आप वैरायटी यहाँ पर देख लें, जैसे कि मिल्क है, एग है, इसके अलावा आप देख रहे हैं कि पनीर है और ये फिश है और ये मीट है। तो ये भी सोर्स है प्रोटीन के। अब आइए शुरू करते हैं। Vitamins help, vitamins help in protecting our body against diseases. एक और न्यूट्रिएंट्स जो विटामिन्स होते हैं वो हमारी बॉडी को बीमारियों के अगेंस्ट प्रोटेक्ट करने में हेल्प करते हैं, मतलब बीमारियों से हमारे शरीर की रक्षा करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। और vitamins also help in keeping our eyes, bones, teeth and gums healthy. इसके अलावा विटामिनों का एक और काम है, और वो काम क्या है, ये हमारी आइज़ को, हमारी बोन्स को, हड्डियों को, टीथ, दांतों को, गम्स, मसूड़ों को हेल्दी रख, रखते हैं या हेल्दी रखने में ये सहायक होते हैं। Vitamins are of different kinds. तो प्यारे बच्चों, ये जो विटामिन्स होते हैं वो डिफरेंट काइंड के होते हैं, यानी कई तरह के होते हैं, नॉन बाय डिफरेंट नेम्स, और इनको अलग-अलग नाम से जाना जाता है। Some of these are vitamin A, vitamin C, vitamin D, vitamin E and K, यानी ये इनके नाम है A, B, C, D, E और K. There is also a group of vitamins called vitamin B complex. एक और विटामिन है, इसे विटामिन बी कॉम्प्लेक्स कहते हैं। आ, ये ग्रुप ऑफ विटामिन्स कहलाता है क्योंकि इसमें बी के बहुत सारे आ, जो है यहाँ पर काइंड्स होते हैं, जैसे vitamin B one, B two, B three, B twelve तक ये चलते हैं। Our body needs all types of vitamin. हमारा शरीर जो है इन सभी तरह के विटामिनों की हमारे शरीर को ज़रूरत होती है। आ, इन इन, इनके बाद में आगे देखिए, इन इन स्मॉल क्वांटिटीज यानी छोटी यानी कम मात्रा में, हालाँकि इनकी मात्रा आ, कम चाहिए हमारे शरीर को, यानी कम मात्रा में भी चाहिए ये स्मॉल क्वांटिटी में। आ, अब ये इनके अलग अलग फंक्शंस हैं, जैसे vitamin A keeps our skin and eyes healthy, यानी विटामिन ए हमारे शरीर में क्या काम करता है, ये हमारी स्किन और आइज़ को हेल्दी रखता है, यानी हमारी चमड़ी और हमारी आँखों को हेल्दी बनाने में सहायक है विटामिन ए। इसी तरह विटामिन सी हेल्प्स बॉडी, और विटामिन जो सी होता है वो सहायक है हमारी, हमारे शरीर के लिए। आ, किसके लिए सहायक है? To fight against many diseases, यानी विभिन्न तरह की बीमारियों से लड़ने में हमारे शरीर को आ, जो है शक्ति प्रदान करता है। और vitamin D helps our body to use calcium for bones and teeth. Vitamin D क्या करता है हमारे बॉडी में? ये हेल्प करता है हमारी बॉडी को, यानी हमारी बॉडी को सहायता करता है आ, कैल्शियम का यूज़ करने में, यानी कैल्शियम से जो हमारी हड्डियाँ बनती है, दांत बनते हैं, वो उस कैल्शियम को जो है आ, कैल्शियम का यूज़ करने में ये सहायक है। Foods that are rich in different vitamins are shown in figure 2.6 to 2.9, यानी ऐसे भोजन जिनमें प्रचुर मात्रा में तरह तरह के विटामिन्स होते हैं, अलग अलग तरह के जो विटामिन्स होते हैं, आ, ऐसे फूड्स को यहाँ पर दिखाया गया है आपके लिए। और 2.6 से 2.9 में ये दिखाया गया चित्रों में, तो आप देखिए 2.5, 2.6 से 2.9 तक, ये 2.6 से 2.9 तक हम देखेंगे। 2.6 ये 2.7 आ गया और 2.6, ये देखिए 2.6, यहाँ पर हम देख रहे हैं 2.6 में कौन से विटामिन है ये ये 2.6 सोर्स ऑफ विटामिन ए, यानी विटामिन ए हमको कहाँ से मिलता है, तो ये आपके लिए कुछ सोर्स यहाँ पर बता रखे हैं। एक पपाया है, कैरेट है, मैंगो है, यानी ये जो आपको बताए गए हैं जैसे पपाया है, कैरेट है और मैंगो है। इसके अलावा यहाँ पर एक मिल्क और रखा हुआ है, एक फिश ऑयल रखा हुआ है। तो ये कुछ सोर्स है जहाँ से हमको विटामिन ए प्राप्त होता है। और देखिए नेक्स्ट ये पिक्चर, और यहाँ पर बताया जा रहा है source, some sources of vitamin C, यानी विटामिन सी किन किन चीज़ों से हमको मिलता है। तो यहाँ इस जो है पिक्चर में आप देख रहे हैं, एक तो गावा, एक ग्रीन चिली यानी हरी जो मिर्ची होती है उससे भी हमको विटामिन सी मिलता है। इसके अलावा लेमन यानी नींबू, आंवला, और पोटैटो, इसके अलावा ऑरेंज, ये विटामिन सी के सोर्स हैं। और 2.9 में आप देखेंगे source, some source of vitamin D, ये नहीं विटामिन डी के सोर्स कौन कौन से हैं, यानी कहाँ से हमको विटामिन डी मिल रहा है। तो ये देखिए फिश और एग, इसके अलावा लीवर यहाँ पर दिखाया, दिखाया गया है, और बटर यहाँ पर रखा हुआ है एक बोतल में, और मिल्क भी रखा हुआ है। तो बटर है, मिल्क है, एग है, लीवर है, फिश है, ये सारे के सारे सोर्स हैं विटामिन डी के। आइए अब आगे देखते हैं। For proper growth of body and to maintain good health, तो एक तो हमारे बॉडी की प्रॉपर ग्रोथ के लिए, यानी बिल्कुल सही मात्रा में, अ, वृद्धि के लिए, और मेंटेन गुड हेल्थ, और अच्छी हेल्थ बनाए रखने के लिए, some sources of different minerals are shown in figure 2.10, यानी हमारे शरीर को स्वस्थ बनाए रखने के लिए, उसकी सही मात्रा में वृद्धि करने के लिए, अ, जो है ये जो मिनरल्स हैं वो काम में आते हैं। और ये मिनरल्स, मिनरल्स काम में आते हैं। हम ज़रा आगे चले गए थे पढ़ते पढ़ते, ये कुछ हिस्सा रह गया है इसका, यहाँ से इसको शुरू करते हैं। Minerals are needed by our body in small amounts. इसके अलावा कुछ मिनरल्स होते हैं, ये भी न्यूट्रिएंट्स हैं। आ, तो ये जो मिनरल्स हैं, या जिनको हम हिंदी में खनिज लवण कहते हैं, इनकी भी ज़रूरत होती है हमारे शरीर को, और बहुत ही कम मात्रा में होती है, स्मॉल अमाउंट्स में होती है। ईच वन is essential, और प्रत्येक जो मिनरल है वो बहुत ही ज़रूरी है, यानी एसेंशियल है। किसके लिए एसेंशियल है वो? आ, वो एसेंशियल है for proper growth of body, यानी शरीर की प्रॉपर ग्रोथ के लिए, यानी सही तरीके से वृद्धि के लिए, and to maintain good health, और अच्छे हेल्थ को बनाए रखने के लिए। Some sources of different minerals are shown in figure 2.10। Figure 2.10 के अंदर कुछ ऐसे सोर्स दिखाए गए हैं, अलग-अलग मिनरल्स जहाँ से हमको मिलते हैं। तो सबसे पहले हम 2.10 को देखेंगे, आ, जिसमें मिनरल्स के कुछ सोर्स यहाँ पर दिखा रखे हैं। आ, ये 2.10 देखिए आप, 2.10 ये 2.10, ये 2.10 में देखिए आप, सम सोर्स ऑफ आयोडीन, यानी आयोडीन भी एक, एक मिनरल है और ये कहाँ से मिलता है, जैसे जिंजर यानी अदरक से हमको आयोडीन मिलता है। और ये इस फिगर के अंदर आप देखिए बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाई गई है, जैसे फिश भी है और इस बाउल के अंदर भी कुछ रखा हुआ है और ये कुछ हरी पत्तियाँ भी आपको दिखाई दे रही है। तो ये सब सोर्स किसके हैं, आयोडीन नाम के मिनरल के। ये देखिए इस फि-, फिगर में सम सोर्सेज ऑफ फॉस्फोरस, यानी फॉस्फोरस हमको कहाँ मिलता है, तो ये जैसे ग्रीन चिली भी यहाँ पर है और यहाँ पर बनाना है, मिल्क है और ये कुछ और यहाँ पर मटेरियल हैं, तो इनसे हमको फॉस्फोरस मिलता है। और देखिए एक और मिनरल यहाँ पर सम सोर्सेज ऑफ आयरन, यानी आयरन नाम का जो मिनरल है वो हमको कहाँ से मिल रहा है, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एप्पल रखा हुआ है कुछ, और ये सारी की सारी ग्रीन वेजिटेबल्स हैं। तो अधिकतर ये ग्रीन वेजिटेबल्स में जैसे आपके, अ, जो है पालक है, अ, उसमें काफ़ी मात्रा में यानी प्रोफाउंडली जो है हमको, अ, ग्रीन वेजिटेबल से आयरन प्राप्त होता है। और ये देखिए कुछ सम सोर्सेज ऑफ कैल्शियम, ये कैल्शियम नाम के मिनरल के कुछ सोर्स हैं जिसमें एग्स हैं और मिल्क है। ये प्रमुख रूप से दो चीज़ें यहाँ पर दिखाई गई है। अब आगे हम इसको शुरू करेंगे। Most food items usually have more than one nutrient. अधिकांशतः जो फूड आइटम्स होते हैं, यानी अधिकांश जो फूड आइटम्स होते हैं उनमें प्राय एक न्यूट्रिएंट से ज़्यादा न्यूट्रिएंट मिलते हैं, यानी एक ही नहीं मिलता बल्कि एक से भी अधिक न्यूट्रिएंट हमको मिलते हैं। You may have noticed, आपने देख, आपने नोटिस किया हो सकता है इस बात को, वाइल रिकॉर्डिंग योर ऑब्जर्वेशन, जब आपने अपने ऑब्जर्वर्स, जो आपने ऑब्जर्व किया है चीज़ों को, जो आपने, जो आपके पर्यवेक्षण है, जो ऑब्जर्वेशन है, जिनको आपने जब रिकॉर्ड किया है, तो इस चीज़ को नोटिस किया होगा इन टेबल 2.2 के अंदर। हाउएवर, यद्यपि in a given raw material, जो भी आपको रॉ मटेरियल यहाँ पर दिया गया है, one particular nutrient may be present, एक कोई निश्चित न्यूट्रिएंट उसमें प्रेजेंट हो सकता है इन मच लार्जर क्वांटिटी, हो सकता है कि एक न्यूट्रिएंट उसमें ज़्यादा मात्रा में हो देन इन अदर्स, जबकि दूसरे कम हो। फॉर एग्जांपल, उदाहरण के लिए rice has more carbohydrates than other nutrients. जैसे राइस का हम उदाहरण लें तो राइस के अंदर एक न्यूट्रिएंट सबसे ज़्यादा मिलता है और वो है कार्बोहाइड्रेट्स, और दूसरे न्यूट्रिएंट्स उसमें कम मात्रा में हो सकते हैं। Thus we say that rice is a carbohydrate rich source food. तो हम इस तरह कह सकते हैं कि भाई राइस जो है वो कार्बोहाइड्रेट रिच न्यूट्रिएंट है या सोर्स ऑफ फूड है, यानी जिसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में या अधिक अधिक मात्रा में जो है कार्बोहाइड्रेट हमको मिलता है राइस से। इसके अलावा और भी उसमें न्यूट्रिएंट मिल, मिलने, मिल सकते हैं। बिसाइड्स these nutrients, in nutrients के अलावा our body needs dietary fibres and water. कुछ डाइटरी फाइबर्स और वाटर की भी हमको ज़रूरत पड़ती है। Dietary fibres are also known as roughage, यानी जो डाइटरी फाइबर्स होते हैं जो हमारे शरीर में कोई अलग से न्यूट्रिएंट तो नहीं देते, लेकिन हमारे शरीर में जो अपशिष्ट पदार्थ हैं, जो वेस्ट हैं, वेस्ट मटेरियल है, उनको हमारे शरीर से एक्सकर्सन करने में हेल्प करते हैं। जैसे मोटे अनाज हैं। Roughage is mainly provided by plant, और ये रफेज जो है हमको मुख्य रूप से जो है प्लांट से ही प्रोवाइड होते हैं, प्लांट प्रोडक्ट से या प्लांट प्रोडक्ट जो होते हैं, यानी जो वनस्पति जो उत्पाद होते हैं उनसे हमको ये प्राप्त होते हैं इन our foods, हमारे भोजन में। Whole grains and pulses, potatoes, fresh fruits and vegetables are main sources of roughage. अब ये रफेज मुख्य रूप से हमको कहाँ से मिलते हैं? होल ग्रेन यानी पूरे अनाज में, यानी जो अनाज होते हैं वो, यानी एक तो ग्राइंडेड, यानी आपने फ्लावर बना लिया, आटा बना लिया, उसमें नहीं मिलेंगे ये, बल्कि सीधे ही जैसे गेहूं है, वीट है, तो वो पूरा पूरा है होल ग्रेन जो होता है, यानी पूरा जो दाना है उसमें वो रहते हैं। एंड इसके अलावा पल्सेस, दालें हैं, और पोटैटोज़ हैं, और फ्रेश फ्रूट्स हैं, ताज़ा फल हैं, एंड वेजिटेबल्स, इसके अलावा सब्जियां हैं, are main sources of roughage, ये रफेज के प्रमुख स्रोत हैं। Roughage does not provide any nutrient to our body, लेकिन ये जो रफेज होते हैं वो हमारे शरीर को जो है किसी तरह का कोई न्यूट्रिएंट प्रोवाइड नहीं कराते, but is an essential component, बल्कि ये बहुत ही ज़रूरी अवयव हैं ऑफ our food, हमारे भोजन के, and adds to its bulk. इसके अलावा हमारा, हम जो भोजन करते हैं उसको हमारे शरीर में ऐड करने के लिए भी ये बहुत ज़रूरी है। This helps our body get rid of undigested food. इसके अलावा ये हमारे शरीर में अपचित भोजन को से छुटकारा दिलाने में भी सहायक होते हैं।
आगे देखते हैं, water helps our body to absorb nutrients. इसके अलावा वाटर हमारे शरीर में क्या काम करता है, ये जो न्यूट्रिएंट्स हमको, अ, विभिन्न फूड से प्राप्त होते हैं उनको हमारे शरीर में एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है, यानी हमारा शरीर उनको अच्छी तरह ग्रहण कर ले तो वहाँ वाटर की मुख्य जो है, अ, भूमिका होती है। It also helps in throwing out some wastage from body. इसके अलावा कुछ वेस्टेज को यानी अपशिष्टों को हमारे शरीर से बाहर निकालने में भी पानी सहायक होता है। एज यूरिन एंड स्वीट, और किस रूप में पानी यानी वाटर सहायक होता है अपशिष्ट को बाहर निकालने में, यूरिन के रूप में और स्वीट के रूप में। कहने का मतलब पेशाब के रूप में और पसीने के रूप में। नॉर्मली सामान्य रूप से we get most of the water, uh, that our body needs from the liquids we drink. Uh, यानी पानी हमारे शरीर में, uh, सबसे ज़्यादा, यानी कहने का मतलब जो पानी है वो हमारा शरीर उसको कैसे ग्रहण करता है, तो अधिकांशतः हम पानी जो है जो भी लिक्विड पीते हैं, चाहे वाटर पी रहे हैं या और शरबत पी रहे हैं या मिल्क पी रहे हैं या टी पी रहे हैं, किसी भी तरह का कोई भी लिक्विड जो हम पी रहे हैं उसके द्वारा, आ, बॉडी की नीड्स पूरी होती है, आ, पानी की। सच एज वाटर, जैसे कि पानी है, मिल्क है एंड टी है, दूध है और चाय। इन एडिशन, इसके अलावा we add water to most cooked foods. इसके अलावा हम जो भी भोजन बनाते हैं उसमें भी पानी मिलाते हैं और उस, जब हम उस भोजन को खाते हैं तो भी पानी हमारे शरीर में पहुंचता है। Let's see if there is only any other source which provides water to our body. हम देखेंगे कि क्या कोई और भी ऐसा सोर्स है जो हमारे शरीर को, आ, पानी प्रोवाइड कराता है। तो देखिए एक्टिविटी नंबर तीन, तो यहाँ हम देखेंगे activity number three, take a tomato और ए फ्रूट लाइक लेमन। एक टोमेटो लीजिए, टमाटर लीजिए या कोई फल जैसे कि लेमन है तो वो आपको लेना है। Cut it into small pieces, उसको आप छोटे-छोटे टुकड़ों में काटिए। Do your hands get wet while doing so. आपको क्या करना है, क्या जब आप काटते हो टोमेटो को या लेमन को तो क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि उनको काटते वक्त आपके हाथ गीले हो गए हैं? केयरफुली ऑब्जर्व, सावधानी से आप निरीक्षण करिए। Whenever vegetables and fruits are being cut, जब भी हम कोई वेजिटेबल या फलों को काटते हैं, पील्ड, ग्रेटेड और स्मैश्ड, एट your home, यानी काटते हैं या उनके छिलकों को निकालते हैं या उनको मसलते हैं, तो आपको एक चीज़ ऑब्जर्व करनी है। Do you find any fresh vegetables और fruits that do not contain some amount of water? तो क्या आपको ऐसा लगता है कि कोई फल या कोई सब्जी ऐसी है जिसमें पानी नहीं है? ये आपसे पूछा जा रहा है। तो ऐसा बहुत ही कम है, बल्कि ऐसा है नहीं, बल्कि हर फल यानी चाहे वो किसी भी तरह का फ्रूट हो, चाहे किसी भी तरह की वेजिटेबल हो, सब में वाटर होता है। क्योंकि जब भी हम उनको काटते हैं हमारे हाथ वेट हो जाते हैं, गीले हो जाते हैं, और जब गीले होते हैं it shows that there is some water in that particular fruit और वेजिटेबल। आगे देखिए, we see that many food materials themselves contain water. हम देखते हैं कि अधिकांश जो फूड मटेरियल्स होते हैं उनमें सभी में पानी होता है टू सम एक्सटेंट, और किसी सीमा तक। Our body needs are met by this water. हमारे शरीर की पानी की जो ज़रूरत है वो उन्हीं से पूरी हो जाती है। अपार्ट फ्रॉम this, और इसके अलावा we also add water, हम पानी ऐड करते हैं while cooking many food items. जब भी हम बहुत सारे भोजन आइटम बनाते हैं या फूड आइटम बनाते हैं तो भी हम उसमें पानी ऐड करते हैं, और उन फूड आइटम्स को जब हम खाते हैं तो इसके कारण भी हमारे शरीर में पानी पहुंचता है। अब देखिए 2.3 बैलेंस डाइट, तो ये एक नई चीज़ आपके लिए, यानी बैलेंस डाइट क्या है? बैलेंस डाइट का मतलब होता है संतुलित भोजन, जिसमें सभी तरह के, यहाँ पर मैं आपको स्पष्ट कर दूँ कि संतुलित भोजन वह भोजन होता है जिसमें सभी तरह के जो है न्यूट्रिएंट्स हो, मिनरल्स हो, और उसमें वाटर भी हो, और उसमें डाइटरी फाइबर्स भी हो। तो ये सारी चीज़ें जिस भोजन के अंदर होती है उसे हम कहते हैं बैलेंस डाइट, यानी संतुलित भोजन। The food we normally eat, वह भोजन जो हम सामान्यतः खाते हैं इन ए डे, किसी दिन यानी किसी भी दिन, is our diet, ये हमारी डाइट के लिए होता है। For growth and maintenance of good health, growth के लिए यानी शरीर की वृद्धि के लिए और अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए our diet should have, All the nutrients हमारे, हमारी डाइट में यानी हमारी भोजन में सभी तरह के न्यूट्रिएंट्स होने चाहिए that our body needs, जिनकी हमारे शरीर को ज़रूरत होती है, इन राइट क्वांटिटीज़, सही मात्रा में, not too much of one and not too little of the other. बिल्कुल बैलेंस होनी चाहिए, किसी न्यूट्रिएंट की मात्रा ज़्यादा भी नहीं हो और किसी न्यूट्रिएंट की मात्रा ज़्यादा कम भी नहीं हो। The diet should also contain a good amount of roughage. Diet में एक गुड अमाउंट में यानी अच्छी मात्रा में, आ, जो है रफेज भी शामिल होने चाहिए एंड वाटर और पानी भी शामिल होना चाहिए। Such a diet is called a balance diet. तो इसी तरह का जो डाइट है, जो भोजन है, वो बैलेंस डाइट कहलाता है, मतलब संतुलित भोजन कहलाता है। Do you think that people of all ages, क्या आप ऐसा सोचते हैं कि सभी उम्रों के लोग यानी सभी एज के जो लोग हैं need the same type of diet, क्या सभी को एक ही तरह डाइट की ज़रूरत होती है? Do you also, do you also think, क्या आप ये भी सोचते हैं कि what we need for a balance diet, यानी जो कुछ भी हमको बैलेंस डाइट के लिए ज़रूरत होती है would depend on the amount of physical work, वो सारी, आ, जो वो सारी चीज़ डिपेंड करती है किस चीज़ के ऊपर, on the amount of physical work that we do, physical work के ऊपर जो हम करते हैं, यानी शारीरिक, आ, जो काम हम करते हैं उसके ऊपर वो ज़रूरत पड़ती है या उसके ऊपर वो निर्भर करती है। यानी जितना आदमी फिजिकल वर्क करेगा उसको उतनी ज़्यादा डाइट की ज़रूरत पड़ती है, जो कम करता है उसको कम ज़रूरत पड़ती है। और यदि, अ, कोई फिजिकल वर्क नहीं करता और ओवर डाइट करता है या डाइट ज़्यादा मात्रा में लेता है तो वो कहीं ना कहीं उसमें परेशानी पैदा होती है। आइए देखिए आगे, prepare a chart of whatever you eat over a period of week, यानी आप एक सप्ताह में, आ, जो कुछ भी आप खाते हैं सप्ताह भर में, सात दिन में, उसके बारे में आप एक चार्ट बनाइए कि आपने संडे को क्या खाया, मंडे को क्या खाया। तो इस तरह एक चार्ट आपको तैयार यहाँ पर करना है। Check whether all the nutrients mentioned are present in one or the other food items being eaten within a day और सो। अब आपको चेक करना है, ये देखना है कि क्या सारे के सारे न्यूट्रिएंट्स जो बताए गए हैं वो प्रेजेंट हैं किसी एक भोजन के अंदर या दूसरे भोजन के अंदर जो कुछ भी हमने एक दो दिन के अंदर खाए हैं। Pulses, groundnut, soybean, sprouted seeds, moong and Bengali gram, यानी जो पल्सेज हैं, यानी जो दालें हैं, ग्राउंड नट है, जैसे मूंगफली है, सोयाबीन है, स्प्राउटेड सीड है, यानी अंकुरित जो आ, बीज होते हैं। इसके अलावा जैसे कि मूंग और बंगाली ग्राम है, जिनको हम अंकुरित जो है बीज कहते हैं। फर्मेंटेड फ़ूड, इसके अलावा fermented food, South Indian food such as idlis, ये इडली डोसा जो होते हैं वो फर्मेंटेड फ़ूड कहलाते हैं और ये अपने आप में साउथ इंडियन डिश है। A combination of flours, missi roti, जैसे आपस में हम विभिन्न तरह के आटों को मिला देते हैं, जिसे हम उससे जो रोटी बनती है वो मिस्सी रोटी कहलाती है, जिसमें जैसे हमने बेसन और गेहूँ का आटा मिला करके रोटी बना दी तो वो मिस्सी रोटी कहलाती है। जैसे थेपला है, made from cereals and pulses, तो ये सारी चीज़ें जो है, थेपला है, मिस्सी रोटी है, ये एक या दो तरह के फ्लावर्स को आपस में कंबाइन करके जो है मिला करके आपस में और फिर बनाई जाती है। सेरल्स और पल्सेस, सेरल का मतलब अनाज होता है, पल्सेस मतलब दालें। इसके अलावा बनाना, स्पिनाच, sattu, jaggery, available vegetables and other such foods provide many nutrients. इसके अलावा जो बनाना है, स्पिनाच है, सत्तू है, जैगरी है और उपलब्ध जो सब्जियां हैं और जो दूसरे अलग भोजन हैं, ये सारे के सारे बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स हमें प्रोवाइड करते हैं। देयरफॉर इसलिए one can eat a balanced diet, कोई भी व्यक्ति बैलेंस डाइट प्राप्त कर सकता है विदाउट एक्सपेंसिव फूड मटेरियल्स, बिना ज़्यादा खर्चा किए, यानी ज़्यादा महंगा भोजन किए, ये सामान्य चीज़ों से बैलेंस डाइट हमको प्राप्त हो सकती है। Eating the right kind of food, right kind यानी सही तरह का भोजन जो है, तो ऐसा भोजन खा करके या ऐसा जो हम भोजन करते हैं is not enough. Eating the right kind of food is not enough, यानी सही तरह का भोजन खाना ही एनफ नहीं है, पर्याप्त नहीं है। It should also be cooked, उसे पकाया जाना भी बहुत ज़रूरी है, यानी उसे पकाया भी जाना चाहिए प्रॉपरली, अच्छी तरीके से, so so that its nutrients, जिससे कि इसके जो न्यूट्रिएंट्स है आर not lost, वो पूरी तरह से लॉस्ट नहीं हो, खोए मतलब उसमें से ख़त्म नहीं हो। कहने का मतलब पकाने का भी एक तरीका होना चाहिए भोजन को, यानी वो ज़्यादा ओवर कुक्ड नहीं होना चाहिए।
Are you aware, क्या आप इसके प्रति जागरूक हैं, that some nutrients, कि कुछ न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं गेट लॉस्ट, वो ख़त्म हो जाते हैं in the process of cooking, यानी पकाए जाने की प्रक्रिया में, एंड प्रिपरेशंस, यानी भोजन को जब हम तैयार करते हैं और पकाते हैं तो इसी प्रक्रिया में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स जो है लूज हो जाते हैं। If the vegetables and fruits are washed after cutting और पीलिंग देम, यदि, अ, जो वेजिटेबल्स हैं और जो फ्रूट्स हैं, अ, जब उनको धोया जाता है, अ, काटने के बाद में या छीलने के बाद में, पीलिंग करने के बाद में, यानी कोई भी सब्जी हो या कोई भी फल हो, ज-, यदि हम उनको पहले काट देते हैं या उनके छिलकों को पहले छील देते हैं और उसके बाद में यदि हम उनको धोते हैं तो क्या होता है? तो ये होता है कि it may result in the loss of some vitamins. तो इससे ये होता है कि उन सब्जियों या उन फलों में से, यानी वो जो पर्टिकुलर फ्रूट्स और वेजिटेबल्स हैं, अ, that are, um, uh, washed before, अम, यानी जो आपने कहने का मतलब जो आपने, अ, जो फल या सब्जियां हैं और जो आपने, अ, उनको छील दिया है और उनको या फिर आपने काट दिया है धोने से पहले, और फिर बाद में यदि आपने उनको धोया है तो फिर उनमें से, उनमें जो, अ, उपस्थित जो विटामिन्स और जो मिनरल्स हैं उनके खोने का या उनके ख़त्म होने का यहाँ पर, अ, जो है ख़तरा पैदा होता है। ये परिणामतः उनमें से जो विटामिन्स और जो मिनरल्स हैं वो लूज हो सकते हैं। The skins of many vegetables and fruits contain vitamins. अ, बहुत सारी जो सब्जियां हैं और जो फल हैं, अ, उनकी जो स्किन्स होती है, उनकी जो छिलके होते हैं, उनमें भी, अ, जो है विटामिन्स होते हैं और मिनरल्स होते हैं। सिमिलरली इसी तरीके से repeated washing of rice and pulses, यदि हम चावल को या दालों को बार-बार धोते हैं तो इससे क्या होगा, may remove some vitamins and minerals present in them. तो उनमें जो, अ, मिनरल्स और विटामिन्स प्रेजेंट हैं, यानी जो उनमें उपस्थित हैं, वो भी रिमूव हो सकते हैं, ख़त्म हो सकते हैं। अ, we all know that cooking improves the taste of food and makes it easier to digest. इस बात को भी हम जानते हैं कि कुकिंग से क्या होता है, पकाने से क्या होता है, यानी भोजन का जो टेस्ट है वो इम्प्रूव होता है, यानी भोजन का टेस्ट बढ़ जाता है, स्वाद बढ़ जाता है। इसके अलावा वो डाइजेस्ट भी आसानी से हो जाते हैं। At the same time cooking also results in the loss of certain nutrients. लेकिन पकाने की जो प्रक्रिया है उसमें एक खतरा है। खतरा ये है कि बहुत सारे यानी कुछ सर्टेन न्यूट्रिएंट्स जो है इस प्रक्रिया में जो है ख़त्म हो जाते हैं।
यानी उनका नाश हो जाता है। Many useful proteins and, uh, considerable amounts of minerals are lost. Mean nutrients बहुत सारे, जैसे कि, uh, बहुत सारे प्रोटीन्स और काफ़ी सारी मात्रा में मिनरल्स जो है उन पकाते वक्त, अ, भोजन में से लॉस हो जाते हैं। If excess water is used during cooking and is then thrown away. एक ये भी कि आप बहुत सारा पानी लेकर के सब्जी और फलों को पकाते हैं और फिर उस पानी को फेंक देते हैं, अ, तो इस प्रक्रिया के दौरान भी बहुत सारे मिनरल्स और बहुत सारे जो है, अ, विटामिन्स और अधिकतर न्यूट्रिएंट्स उन सब्जी या फलों में से जो है ख़त्म हो जाते हैं। Vitamin C gets easily destroyed by heat during cooking, यानी कुकिंग के दौरान विटामिन सी जो है वो आसानी से डिस्ट्रॉय हो जाता है, नष्ट हो जाता है, अ, हीट से, यानी गर्मी से। Would it not be sensible to include some fruits and raw vegetables in our diet? कुछ रॉ वेजिटेबल्स को यानी कच्चे फलों को और सब्जियों को हमें क्या हमारी डाइट में शामिल नहीं करना चाहिए? बिल्कुल करना चाहिए। यानी कुछ सब्जियाँ और फल ऐसे होते हैं जिनको हमको रॉ ही खाना चाहिए, जिससे कि उनके मिनरल्स और विटामिन्स, अ, जो न्यूट्रिएंट्स है वो उनमें से ख़त्म नहीं हो, क्योंकि कुकिंग की प्रक्रिया में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स ख़त्म हो जाते हैं। Boojho thought that fats would be the best foods to eat. Boojho ये सोचता था कि फैट्स जो होती है, यानी जो वसा होती है, जो कि एक न्यूट्रिएंट है, वो शायद खाने के लिए सबसे अच्छा भोजन है। ऑल the time a kakori या bowl of fat will give much more energy than a katori of carbohydrate rich food. और वो ये सोचता है कि एक कटोरी फैट, एक कटोरी, अ, भरी हुई या बाउल भरा हुआ, अ, कार्बो, कार्बोहाइड्रेट से ज़्यादा एनर्जी देता है। इजंट it? क्या ऐसा नहीं है? बिल्कुल ऐसा है, क्योंकि हमने अभी देखा है कि फैट्स, अ, कंपेरेटिवली, अ, कार्बोहाइड्रेट के ज़्यादा एनर्जी फर्निश करता है। अ, so he ate nothing but food. इसलिए वो क्या करता है ये बूझो, बूझो ये करता है कि he ate nothing but food rich in fats. वो ऐसे भोजन को ज़्यादा करता है जिसमें फैट्स ज़्यादा होती है, जैसे Fried food like samosa and puri, यानी जैसे कि वो पक, तले हुए भोजन ज़्यादा खाता है, जैसे कि समोसा है, पूरी है, स्नैक्स है, मलाई है, रबड़ी है एंड पेड़ा, स्वीट्स, यानी पेड़ा नाम की मिठाई, यानी इस तरह की चीज़ें वो ज़्यादा खाना शुरू करता है जिनमें फैट्स ज़्यादा है। Do you think he was right? क्या आप ऐसा सोचते हैं कि वो सही है? नो, ऑफ कोर्स not. तो हम ऐसा नहीं सोचते, वो बिल्कुल भी सही नहीं है। It can be very harmful for us to eat too much of fat. तो it can be very harmful, ये बहुत ही हार्मफुल हो सकता है, बहुत ही हानिकारक हो सकता है फॉर अस, हमारे लिए, to eat too much of fat, बहुत सारी फैट खाना या फैट रिच फूड खाना, यानी वसा से भरपूर भोजन खाना, and we may end up suffering from a condition called obesity. तो इसका परिणाम, इसका रिजल्ट ये होगा कि हम एक बीमारी जिसका नाम ओबेसिटी है, उस ओबेसिटी से हम सफ़र करेंगे। कहने का मतलब हम, हमारे अंदर जो है मोटापा, मोटापा नाम की बीमारी हमारे शरीर में लग जाएगी, यानी हम मोटापे नाम की, यानी ओबेसिटी नाम की बीमारी से ग्रसित हो जाएंगे यदि हम ज़्यादा फैटी फैट का यूज़ करेंगे। अब आगे देखिए 2.4 डिफिशियंसी डिजीज, यानी ये डिफिशियंसी डिजीज़ कैसे होती है। A person may be getting enough food to eat, एक व्यक्ति हो सकता है कि उसे पर्याप्त मात्रा में भोजन या जो है प्राप्त करता हो सकता है, बट समटाइम्स, लेकिन कभी-कभी the food may not contain a particular nutrient. हो सकता है कि उसके भोजन में पर्याप्त भोजन तो कर रहा है वो, लेकिन उसके भोजन में, अ, कोई पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट मान लीजिए एब्सेंट है, कोई विशेष न्यूट्रिएंट उसके भोजन में शामिल नहीं है। In this, if this continues over a long period of time, और मान लीजिए वो ऐसा ही भोजन एक लंबे समय तक करता रहे जिसमें कोई पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट बिल्कुल एब्सेंट है, तो क्या होगा? The person may suffer from its deficiency. तो वो क्या होगा कि उस पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट की कमी से ग्रसित हो जाएगा, यानी उसके शरीर में उस विशेष न्यूट्रिएंट की यानी पोषक तत्व की कमी हो जाएगी।
Deficiency of one or more nutrients, एक या एक से ज़्यादा पोषक तत्वों की जो कमी है, can cause diseases, उससे हमको बीमारियाँ हो सकती है। और डिसऑर्डर्स इन our body, या हमारे शरीर में उनकी कमी के कारण कुछ डिसऑर्डर्स आ सकते हैं। डिजीजेस that occur, तो ऐसी बीमारियाँ that occur due to lack of nutrients, जो किसी विशेष न्यूट्रिएंट्स की कमी के कारण होती है, ओवर ए लॉन्ग पीरियड, लंबे समय तक, आर कॉल्ड डिफिशियंसी डिजीजेस, ऐसी बीमारियों को हम डिफिशियंसी डिजीज कहते हैं। If a person does not get enough proteins in his her body, in his her food for a long time, मान लीजिए कि कोई व्यक्ति लंबे समय तक अपने भोजन में पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन युक्त भोजन नहीं कर रहा है, यानी उसके भोजन में प्रोटीन नाम का न्यूट्रिएंट एब्सेंट है, तो क्या होगा? He she is likely to have stunted growth, तो उसकी जो ग्रोथ है वो उसमें उसकी ग्रोथ में कमी आ जाएगी, यानी बौनापन उसमें आ जाएगा, स्टंट हो जाएगा, यानी उसकी वृद्धि रुक जाएगी, संभवतया उसकी वृद्धि रुक जाने का खतरा है। इसके अलावा स्वेलिंग ऑफ फेस, उसके चेहरे पर सूजन आ सकती है। डिसकलरेशन ऑफ हेयर, बाल कच्ची उम्र में सफ़ेद हो सकते हैं। स्किन डिजीजेस एंड डायरिया, इसके अलावा उस व्यक्ति के अंदर चमड़ी से संबंधित रोग हो सकते हैं, डायरिया हो सकता है। If the diet is deficient in both carbohydrates and proteins for a long period of time, और मान लीजिए किसी व्यक्ति की डाइट में लंबे समय तक कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन की कमी चली आ रही है, तो क्या होगा? The growth may stop completely, तो ऐसे व्यक्ति की जो ग्रोथ है वो पूरी तरह से रुक जाएगी। Such a person becomes very lean and thin, ऐसा व्यक्ति बहुत ही कमज़ोर, दुबला पतला हो जाएगा। And so weak that he she may not even be able to move, यहाँ तक कि वो इतना कमज़ोर हो जाएगा या हो जाएगी कि वो हिलने में भी समर्थ नहीं हो सकता, मूव भी नहीं कर सकेगा। Deficiency of different vitamins and minerals may also result in certain diseases और डिसऑर्डर्स। भोजन के अंदर कोई विशेष विटामिन या मिनरल की कमी भी एक विशेष तरह की बीमारी या डिसऑर्डर्स हमारे शरीर में जो है पैदा कर सकती है। उसका परिणाम किसी बीमारी या डिजीज़ के रूप में या डिसऑर्डर के रूप में निकल सकता है। Some of these are mentioned in table 2.3। अब विभिन्न तरह के विटामिनों की कमी के कारण, कारण किस किस तरह की बीमारियाँ हो सकती है, ये टेबल 2.3 के अंदर आपको बताया गया है। All deficiency diseases can be prevented by taking a balanced diet. सभी तरह की जो डिफिशियंसी डिजीज़ होती है उनको रोका जा सकता है, प्रिवेंट किया जा सकता, प्रिवेंट किया जा सकता है by taking a balance diet. क्यों, कैसे किया जा सकता है? बैलेंस डाइट लेकर के, संतुलित भोजन करके। अब इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, पहले हम डिफिशियंसी डिजीज़ वाला चार्ट यहाँ पर देख लेते हैं। डिफिशियंसी डिजीज़ वाला चार्ट जो कि यहाँ पर बताया गया है, ये डिफिशियंसी डिजीज़ वाला चार्ट है। और इसमें आप देखिए, ये विटामिन्स यहाँ पर दे रखे हैं, vitamin A, vitamin B, C, D. अब डिफिशियंसी डिजीज़ यानी विटामिन ए की यदि कमी होती है हमारे शरीर में तो क्या होगा, किस तरह का डिसऑर्डर या डिजीज़, आ, हमारे शरीर में, आ, शो होगा, तो वो है लॉस ऑफ विजन, यानी देखने में हमारे कमी आएगी। और इसके सिम्टम्स क्या है, आ, यानी क्या लक्षण है, तो लक्षण ये है कि पुअर विजन यानी देखने में कमी है, loss of vision in darkness, अंधेरे में आपको बिल्कुल दिखाई नहीं देगा। आ, इसके अलावा sometimes complete loss of vision, कभी-कभी आँखों की रोशनी पूरी तरह चली जाती है। विटामिन बी की बी वन की कमी से क्या होता है, बेरी बेरी नाम का रोग हो जाता है। और इसके लक्षण क्या है, वीक मसल्स यानी हमारी जो मांसपेशियां वो बहुत कमज़ोर हो जाती है, and very little energy to work, शरीर में काम करने की ऊर्जा बहुत कम होती है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी नाम का रोग होता है और इसके जो लक्षण हैं वो है ब्लीडिंग गम्स यानी मसूड़ों में से खून आता है। Wounds take longer time to heal, इसके अला-, अलावा हमारे शरीर में यदि कोई घाव हो जाए, कहीं लग जाए, चीरा लग जाए, कट लग जाए, तो उसको सही होने में, ठीक होने में वक्त लगता है, यानी ज़्यादा समय लगता है। विटामिन डी से क्या होगा, रिकेट्स नाम की बीमारी होती है। लक्षण क्या है, bones become soft and bent, हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती है, लचीली हो जाती है और झुक जाती है, मुड़ जाती है। कैल्शियम की कमी से बोन एंड टूथ डिके होता है, हड्डी और दांतों का क्षरण होता है। और लक्षण क्या है, लक्षण है वीक बोन्स, हड्डियाँ कमज़ोर होती है, टूथ डिके होता है, यानी दांतों में क्षरण शुरू हो जाता है, दांत कमज़ोर हो जाते हैं, टूट जाते हैं।
आयोडीन ये मिनरल है और इसकी कमी से गोइटर नाम का जो है रोग होता है और इससे यानी गोइटर जिसे हम गलगंड बीमारी कहते हैं। और इसके लक्षण क्या है? Glands in the neck appear swollen, यानी हमारी गर्दन में जो हमारी ग्लैंड्स हैं, जो ग्रंथियां हैं, वो सूज जाती हैं, यानी गर्दन में सूजन आ जाती है। मेंटल डिसेबिलिटी इन चिल्ड्रन, बच्चों के अंदर मानसिक जो है डिसेबिलिटी आ जाती है, मानसिक रूप से कमज़ोर हो जाते हैं बच्चे। और आयरन, आयरन की कमी से क्या हो रहा है? एनीमिया हो जाता है, यानी खून की कमी नाम का रोग होता है और इसका लक्षण है वीकनेस। चलो अब हमने जो पीछे छोड़ दिया था लेसन उसको यहाँ पर हम पूरा करते हैं। तो आइए देखिए, all deficiency diseases can be prevented by taking a balance diet, यानी सभी तरह की जो डिफिशियंसी डिजीज़ है उनको रो-, रोका जा सकता है बैलेंस डाइट लेकर के। इन this chapter, इस चैप्टर के अंदर we ask it our self, हम अपने आप से ही हमने ये पूछा the reason, एक कारण पूछा हमने कि भाई वाइडली वेरिंग फूड, कि जो भोजन हम करते हैं वो अलग-अलग तरह का क्यों होता है। फ्रॉम डिफरेंट रीजन्स, अलग-अलग क्षेत्रों में, had a common, had a common distribution. This distribution we find ensures that our meals have a balance of the different nutrients needed by the body. तो हम ये पाते हैं और हमें ये सुनिश्चित भी करना है कि जो हमारा मील है, जो हमारा भोजन है, वो बिल्कुल बैलेंस होना चाहिए, अ, संतुलित हो, होना चाहिए और ऑफ the different nutrients, यानी अलग-अलग तरह के जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो हमारे भोजन में शामिल होने चाहिए। नीडेड बाय the body, जो हमारे शरीर, अ, जो हमारे शरीर को ज़रूरत है वो सारे न्यूट्रिएंट्स हमारे भोजन में शामिल होने चाहिए। तो यहाँ पर ये इस तरह आपका ये चैप्टर पूरा होता है और यहाँ कुछ कीवर्ड्स दे रखे हैं, जैसे बैलेंस डाइट है, बेरी बेरी है, और कार्बोहाइड्रेट्स है, एनर्जी है, फैट्स है, मिनरल्स हैं, और न्यूट्रिएंट्स है, प्रोटीन्स है, रफेज है, स्कर्वी है, स्टार्च है, विटामिन्स है। और ये इस लेसन की यहाँ पर समरी दे रखी है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे भी हम यहाँ पर देखेंगे। The major nutrients in our food, हमारे भोजन के जो मेजर न्यूट्रिएंट्स हैं are carbohydrates, proteins, fats, vitamins and minerals. ये, ये जो है कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, फैट है, विटामिन है और मिनरल है, ये हमारे भोजन के, जो है मेजर न्यूट्रिएंट्स हैं। इन एडिशन, इसके अलावा food also contains dietary fibres and water. And भोजन में डाइटरी फाइबर्स और वाटर भी जो है होते हैं। अब देखिए सेकंड वाला, carbohydrates and fats mainly provide energy to our body. Carbohydrate और फैट का जो फंक्शन है हमारे बॉडी के लिए जो है वो मुख्य रूप से एनर्जी प्रोवाइड कराना है। आगे देखिए, proteins and minerals are needed. Protein और जो मिनरल्स होते हैं are needed for the growth, वो हमारे शरीर की ग्रोथ के लिए and the maintenance of our body, और हमारे शरीर की आ, को सही स्वस्थ बनाए रखने के लिए ज़रूरी होते हैं। अब देखिए अगला, vitamins help in protecting our body against disease. अब ये जो विटामिन्स होते हैं ये क्या करते हैं हमारे शरीर में, ये डिजीज़ के ख़िलाफ़ हमारे शरीर में शरीर को प्रोटेक्ट करते हैं। आगे देखिए, balance diet provides all the nutrients. Balance diet जो होती है उसमें सभी तरह के न्यूट्रिएंट्स होते हैं that our body needs, जिनकी हमारे शरीर को ज़रूरत होती है, इन राइट क्वांटिटीज़, बिल्कुल सही मात्रा में, along with adequate amount of roughage and water. इसके अलावा उसमें पर्याप्त रूप से रफेज और वाटर भी शामिल होते हैं। Deficiency of one or more nutrients in our food for a long time, लंबे समय तक हमारे भोजन में किसी एक या एक से ज़्यादा न्यूट्रिएंट की कमी मे काज सर्टेन डिजीजेस और डिसऑर्डर्स, उसके कारण हमारे शरीर में एक विशेष तरह यानी कोई विशेष बीमारी या डिसऑर्डर पैदा हो जाते हैं। तो प्यारे बच्चों, यहाँ ये एक्सरसाइज है, इनको भी हम हल करेंगे। ये देखिए आप question number one, question number one से हम इसको शुरू करते हैं। यहाँ पर name the major nutrients in our food. हमारे फूड के अंदर जो मेजर न्यूट्रिएंट्स हैं वो आपको लिखने हैं। तो अभी हम आपने देखा कौन-कौन से मेजर न्यूट्रिएंट्स हैं, बिल्कुल आप बता सकते हैं। जैसे, जैसे आपने देखा कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स, प्रोटीन्स और आपने देखा मिनरल्स, विटामिन्स और इसके अलावा डाइटरी फाइबर्स एंड वाटर। अब देखिए सेकंड वाला, नेम the following. अब आपको इनमें से इनको बताना है, आ, इनके नेम आपको लिखने हैं। जैसे the nutrients which mainly give energy to our body, ऐसे न्यूट्रिएंट्स लिखने हैं आपको जो मुख्य रूप से हमारे शरीर को एनर्जी देते हैं। तो आपने देखा कि ऐसे दो न्यूट्रिएंट्स है, एक तो फैट्स है, फैट्स और एक है प्रोटीन्स।
हाँ, एक तो फैट्स है और एक है कार्बोहाइड्रेट्स। तो कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स हमारे शरीर को मुख्य रूप से एनर्जी प्रदान करते हैं, फैट्स और कार्बोहाइड्रेट्स। अब देखिए सेकंड बी वाला, the nutrients that are needed, यानी वे न्यूट्रिएंट्स जिनकी ज़रूरत होती है for the growth and maintenance of our body, हमारे शरीर की वृद्धि के लिए और शरीर को स्वस्थ बनाए रखने के लिए या मेंटेनेंस के लिए। तो ऐसा कौन सा न्यूट्रिएंट है? तो अभी हमने देखा वो प्रोटीन है, यानी प्रोटीन, प्रोटीन्स। तो प्रोटीन्स क्या काम करता है हमारे शरीर में? ये हमारे शरीर की ग्रोथ और मेंटेनेंस के लिए ज़रूरी है। अब ये सी वाला देखिए, a vitamin required for maintaining good eyesight, यानी अच्छी आँखों की रोशनी बनाए रखने के लिए कौन सा विटामिन चाहिए? तो विटामिन ए, विटामिन ए आपको चाहिए। तो इसका आंसर हो गया विटामिन ए। अगला देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन डी वाला, a mineral that is required for keeping our bones healthy. ऐसा विटामिन आपको बताना है जो हमारे, अ, बोन्स को हेल्दी रखने में ज़रूरी है। तो बोन्स को हेल्दी रखने के लिए विटामिन हमने इसमें देखा तो वो है आपका विटामिन डी। तो यहाँ पर हम लिखेंगे विटामिन डी। अब ये विटामिन डी हमारे शरीर में क्या काम करता है? हड्डियों, बोन्स को हेल्दी रखता है। अब ये क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, name two foods each rich in. ऐसे दो फूड आइटम्स लिखने हैं जो जिनमें ये चीज़ें रिच हो, यानी भरपूर मिलती हो, जैसे फैट्स। अब फैट्स किन किन फूड्स में आपको मिलती है? तो आपने देखा कि भाई, अ, जो भी चिकनी चीज़ें होती है, जैसे ऑयल है, ऑयल, या फिर आप लिख सकते हैं ग्राउंड नट, ग्राउंड नट आप इसमें लिख सकते हैं, फैट्स खूब मिलती है उसमें। और घी में भी आप फैट्स मिलती है, ऑयल के अंदर फैट्स मिलती है, और, अ, ग्राउंड नट में भी फैट्स मिलती है। अ, इसके अलावा आप ले सकते हैं मिल्क, अ, मिल्क में भी खूब भारी मात्रा में फैट होती है। अब भी देखिए आप स्टार्च, स्टार्च आपको कहाँ से मिलेगा? तो स्टार्च का जो मेन सोर्स है तो वो है, अ, राइस। तो आप राइस इसमें लिख सकते हैं। और राइस के अलावा आप, अ, जैसे मिल्क है तो मिल्क में तो सारी चीज़ें हमेशा ही मिलती है, मिल्क में सभी तरह के न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। अ, हमने सभी अभी जो देखा था उसमें मिल्क सभी में अधिकतर मौजूद था, उसमें सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं मिल्क के अंदर। तो यहाँ पर राइस और ग्रेन हम इसमें लिख सकते हैं।
डी देखिए dietary fibre, dietary fibre, fibre किस में मिलता है? तो वो होल ग्रेन्स के अंदर और पल्सेज के अंदर जो है डाइटरी फाइबर मिलते हैं। इसके अलावा पोटेटोज और फ्रूट्स में और वेजिटेबल में। अब ये देखिए प्रोटीन, प्रोटीन किस में मिलता है? तो प्रोटीन का जो सोर्स है आ, वो आप लिख सकते हैं आ, मिल्क है, मिल्क। इसके अलावा आ, जितने भी जो है पल्सेज हैं, पल्सेज, पल्सेज यानी दालें हैं, मिल्क है, एग है, E double G egg, meat है, मीट, इसके अलावा फिश है, ये सब जो है सोर्स है किसके? प्रोटीन के। अब देखिए फोर वाला question number four, tick the statements that are correct, यानी जो सही स्टेटमेंट है उसके आगे आपको इस तरह करेक्ट का निशान लगाना है। ए वाला स्टेटमेंट देखिए, बाई ईटिंग राइस अलोन, अकेला यानी हम सिर्फ राइस ही खाएँ तो we can fulfil nutritional requirement of our body. तो इससे क्या हमारे शरीर की जो न्यूट्रिएंट की जो रिक्वायरमेंट है क्या पूरी हो जाएगी सभी तरह की? नहीं होगी। तो ये बिल्कुल ठीक नहीं है, सही नहीं है। डी देखिए, deficiency diseases can be prevented by eating a balance diet, ये बिल्कुल सही है। एंड डिफिशियंसी डिजीज़ जो है बैलेंस डाइट लेकर के हम उनको प्रिवेंट कर सकते हैं, रोक सकते हैं, तो ये सही है। सी देखिए, balance diet for the body should contain a variety of food items, बिल्कुल करेक्ट है, वेराइटी ऑफ फूड आइटम्स चाहिए हमको बैलेंस डाइट में। अब ये डी देखिए, meat alone is sufficient to provide all nutrients to our body, बिल्कुल गलत है, रॉन्ग है। अब आगे देखिए question number five, fill in the blanks, यहाँ पर आपको एक कुछ ब्लैंक्स है जो फिल करने हैं। ए वाला देखिए, is caused by deficiency of vitamin D, यानी विटामिन डी से आ, कौन सी बीमारी यहाँ पर होती है, तो अभी हमने चार्ट में देखा तो रिकेट्स, यहाँ पर हम लिखेंगे रिकेट्स। अब भी देखिए डिफिशियंसी ऑफ, यानी किस तरह की deficiency, cause a disease known as beri beri, यानी बेरी बेरी नाम का रोग किस की कमी से होता है, तो वो हमने देखा विटामिन बी, विटामिन बी, तो हम विटामिन बी इसमें यहाँ पर लिखेंगे, हाँ बी वन, बल्कि B one. Deficiency of vitamin C causes a disease known as scurvy, scurvy, तो स्कर्वी नाम का रोग होता है विटामिन सी से। डी देखिए, night blindness is caused due to the deficiency of in our food, यानी नाइट ब्लाइंडनेस यानी जिसे रतौंधी नाम का रोग कहते हैं, आ, तो ये किसकी कमी से हमारे शरीर में होता है, तो इसमें विटामिन ए, विटामिन ए की कमी से रतौंधी नाम का रोग हो जाता है, नाइट ब्लाइंडनेस हो जाती है। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर ये चैप्टर आपका अब कंप्लीट होता है।
और नेक्स्ट चैप्टर में फिर मिलते हैं। तब तक के लिए have a nice time. Thank you very much for watching.